सहकारिता विभाग के सिलेबस के अकॉर्डिंग बैलेंस शीट से एमसीक्यू करेंगे, टोटल 10 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। तो बैलेंस शीट होता है क्या है एक बार देख लीजिएगा, उसके बाद हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे 10, ठीक है। तो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो हम डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पर देखिए, वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक कर सकते हैं। बैलेंस शीट एक वित्तीय विवरण है। क्या है बैलेंस शीट? एक वित्तीय विवरण है जो एक विशेष समय में किसी फर्म की देनदारियाँ, परिसंपत्ति और शेयरधारकों की इक्विटी को रिकॉर्ड करता है और यह रिटर्न आधारों पर इसकी पूंजी संरचना को मूल्यांकन के आधार पर देता है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर जो बैलेंस शीट है वित्तीय विवरण जैसे नकदी प्रवाह का विवरण है और बैलेंस शीट के साथ आय व्यय का उपयोग किसी भी कंपनी की वित्तीय स्थिति में तैयार करने और विश्लेषण करने के लिए किया जाता है, ठीक है। तो चलिए हम आप सभी के लिए क्वेश्चन लेकर आए हैं। तो चलिए यहाँ पर देखिए बैलेंस शीट एमसीक्यू लेकर आए हैं जो कि टोटल 10 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे। तो यहाँ से आपके प्रश्न बन सकते हैं, एक बार रिवीजन करके जाइएगा, ठीक है। तो चलिए बैलेंस शीट पर उपार्जन है ना, बैलेंस शीट पर उपार्जन, देय, नोट और देय खाता किस श्रेणी के अंतर्गत सूचीबद्ध किया जाता है? तो इसका आंसर ए होगा वर्तमान देनदारियां। जो बैलेंस शीट है आपका उपार्जन, देय नोट और देय खाता किस श्रेणी के अंतर्गत है? तो वर्तमान देनदारियां आएगा। चलिए सेकंड क्वेश्चन है, इन्वेंटरी, नकदी और समकक्ष। इन्वेंटरी, नकदी और समकक्ष खातों को प्रायः राशि इस प्रकार सूचीबद्ध किया जाता है। तो दूसरा का आंसर सी होगा, बैलेंस शीट पर संपत्ति। तो अभी कौन से एमसीक्यू कर रहे हैं? बैलेंस शीट, जो कि आपके एग्जाम में सहकारिता विभाग के एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो एक बार आप रिवीजन करके जाइएगा, ठीक है। वीडियो आपको अच्छा लगता है तो कमेंट कीजिएगा कि सर हमें नेक्स्ट वीडियो और ऐसी वीडियो चाहिए, ठीक है। चलिए, निम्न में से कौन सी चालू संपत्ति नहीं है? तो चालू संपत्ति नहीं है, तीसरा का आंसर पूछा गया है भूमि। भूमि जो होता है आपका चालू संपत्ति नहीं होता, ठीक है। जबकि आपूर्ति प्राप्त खाते और ये जो ये वाला ऑप्शन दिया है वो आपका चालू खाता है, लेकिन चालू संपत्ति नहीं है तो भूमि आएगा। क्या आएगा? भूमि, ठीक है। दिवालियापन की स्थिति में वह स्टॉक जो सामान्य स्टॉक के ऊपर ऋण खाते के नीचे दर्ज किया जाता है। याद रखना, दिवालियापन की स्थिति में यानी कि जो दिवालियापन होता है ना आपके, मतलब डूबता हुआ खाता, तो उसी स्थिति में वह स्टॉक सामान्य स्टॉक के ऊपर जो ऋण खाते के नीचे दर्ज किया जाता है वो आपका होगा चौथा का ए पसंदीदा स्टॉक, पसंदीदा स्टॉक, ठीक है।
पांचवा का है, एक फर्म उत्पाद खरीदती है लेकिन आपूर्तिकर्ताओं को तुरंत भुगतान नहीं करती है। याद रखना, एक फर्म जो है आपको उत्पाद को खरीदता है लेकिन आपूर्तिकर्ताओं को तुरंत भुगतान नहीं करता, जिसको जरूरत है तुरंत नहीं करता। इस प्रकार दर्ज किया जाता है, किसमें दर्ज किया जाता है? तो देय खाता है। एक जो देय खाता होता है, जो फर्म, देखिए जो एक फर्म होता है उसमें उत्पाद जो सामान रहता है ना उनको खरीदता है लेकिन आपूर्तिकर्ता जिसको जरूरत है उसको तुरंत भुगतान नहीं कर सकता। इस प्रकार किसमें करता है? देय खाता में। ठीक है, याद रखना। एक बैलेंस शीट में सामान्य स्टॉक और बरकरार रखी गई कमाई का कुल योग दर्शाया जाता है। किसमें दर्शाया जाता है? सामान्य इक्विटी में। ठीक है, इक्विटी को रिकॉर्ड करने की प्रक्रिया जो आय विवरण में बेची गई कम लागत देती है, इस प्रकार दर्शाया जाता है, उसको कौन सा होगा? तो सातवां का आपका होगा D, first in first out. याद रखना, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट। आठवां है, वित्तीय प्रतिभूति जिन्हें उनके बुक वैल्यू मूल्य पर नकदी में बदला जा सकता है और इस प्रकार वर्गीकृत किया जा सकता है, तो इसका आंसर होगा डी, नगद समकक्ष। ठीक है, दस नौवां क्वेश्चन देखते हैं, सॉरी हाँ नौवां का डी, डी होगा आठवां का। और वह कमाई जिसमें संचय राशि होती है और शेयर धारक को लाभांश के रूप में भुगतान नहीं किया जा सकता, क्या कहलाता है? तो इसका आंसर होगा आपका डी, बरकरार रखी गई कमाई। ठीक है, चलिए दसवां का क्वेश्चन देखते हैं जो कि अंतिम क्वेश्चन है। रोज मैं दस दस क्वेश्चन लेकर आता हूँ सभी टॉपिक से। ठीक है, तो भविष्य की कमाई की उम्मीद के लिए निवेशकों द्वारा उपयोग की जाने वाली जानकारी दर्ज की जाती है किसमें? तो ये आपका होगा वार्षिक रिपोर्ट में। तो टोटल हमने दस एमसीक्यू किए। ऐसी और भी वीडियो देखना चाहते हैं, दस दस एमसीक्यू हम डेली लेकर आते हैं। डेली हमारे यूट्यूब चैनल पर अपलोड किया जा रहा है। और लाइव क्लास अगर आप टेस्ट देना चाहते हैं तो आज से रात नौ बजे आ जाइएगा। रात नौ बजे आपका हिंदी व्याकरण का टेस्ट लिया जाएगा, जिसमें लोकोक्ति, मुहावरा सभी हिंदी व्याकरण के टेस्ट हैं। ठीक है, तो रात नौ बजे आपको मिल जाएगी। आज आप लोग लाइव क्लास में आ जाइएगा रात नौ बजे, है ना, टेस्ट रहेगा आज टेस्ट। ठीक है, जिनको ज्वाइन करना है रात नौ बजे हमारे यूट्यूब चैनल पर आ जाइएगा, सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा, बेल आइकन घंटे को ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जब भी मैं रिलेटेड वीडियो अपलोड करूंगा नोटिफिकेशन के माध्यम से मिल जाएगा। ठीक है, अगर आप लाइव टेस्ट देना चाहते हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर रात नौ बजे लिया जाएगा। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, तभी आपको मैसेज।